हेलो एंड विलकम टू दा गेट मास्टर्स गेट मास्टर्स में आप सभी का स्वागत है तो आज बीपीएसी ने एक बीपीएसी के चेर्मेंड सर ने डॉक्टर सिसीर सिन्ना जो है उन्होंने एक ट्वीट किया है जिसके बाड़े में आप लोगों को पता ही होगा या फिर अगर पता नहीं है तो हम आपको यहां पर बताना चाहेंगे कि वो ट्वीट में क्या उन्होंने लिखाया और यह जो है आपको यहां पर दिख रहा होगा बीपीएसी एई जो टो टल चार अड़िजमेंट है उसका एक्जाम होने वाला था 01-29 का थीरह 14 को होने वाला था और 02 से 04 2019 का 16 और 17 को होने वाला था लेकिन अब क्या क्या है हमने बोल रहा है मैं बोल रहा हो कि होने वाला था यानिकि अभी अब यह एक्जाम इस डेट को नहीं होगा ठिक ह इसी के बारे में जो BPSC के चेर्मिन सेसर सिना सर जो है उन्होंने एक ट्विट किया है और उस ट्विट में बताया है उन्होंने कि किसी कारण वस एक unavoidal reason जो है ऐसा हो गया जिसके कारण जो है ये exam को postpone किया जा रहा है ठीक है और postpone करने के बाद अभी आगे कब होगा exam कैसे होगा इसके बारे में अभी कोई बात नहीं बताया गया है तो सभी जो लोग तैयारी कर रहे होंगे अभी इस exam का तो अपना preparation आप continue रख सकते हैं या फिर और strong कर सकते हैं और बाकी जो भी है इससे related कोई भी news होगा या फिर कोई भी update होगा तो हम आपके सामने लाएंगे ठ देखते हैं बाकी और क्या होता है यह tweet अगर आपको यहाँ पर अभी दिख रहा होगा यह tweet जो है अभी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा उसका cutting और उसमें उन्होंने साफ clear कर दिया है कि BPSC AE का जो exam होने वाला था 13 14 और 16 17 को वह exam अभ इस date में नहीं होगा और इसके बा आने वाले time में इसके बारे में कोई update और दिया जाएगा condition को देखते हुए तो ऐसा aspect किया जा रहा था कि BPSC exam नहीं लेगी लेकिन इस महिने के starting में उन्होंने क्या किया तो इसका पूरा schedule उन्होंने जारी कर दिया कि 13 और 14 को कैसे exam होगा 3 paper 13 को 3 paper 14 को फिर 3 paper जो है उसका 16 क 17 को तो इस तरीके से उन्होंने schedule भी जारी कर दिया था तो schedule जारी करने के बाद सबको लग रहा था कि यह exam जो है इस date में हो जाएगा लेकिन आज जब आज admit card release करने का date था 13 वाले exam का एक सबता पहले admit card देता है BPSC तो आज admit card इसको release करना था लेकिन admit card release करने के time में उन्हो कर दिया तो यह सब बाते हैं उसके अंदर की बात है तो यही सब जानकारी थी जो हमां आपके साथ share करना था तो उमीद करते हैं यह वीडियो जो आपके लिए थोड़ा बहुत helpful रहा होगा और अच्छा लगा होगा अगर इसा है तो please वीडियो को like कर दिजे दोस्तों के सा कर दिजे और चैनल पर पहली बार आएं या फिर चैनल को अभी तक आपनी सब्सक्राइब नहीं किया और इस अपडेट आपको रहना है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे तो ठीक है फ्रेंस थैंक यू